हारले डैविटसन और ट्रायम्फ जैसी बाइक मैनफेक्ट्रिंग कमपनी से कॉंप्टिशन करने की तयारी कर ली है रॉयल एन्फील्ड ने और इस बात का अंदाजा आप यहां से लगा सकते हैं कि वो इसी महीने 650cc ट्विन्स इंटरसेप्टर और कॉंटिनेंटल जीटी को लॉंच करने वाला है माहॉल को और जादा गरम करने के लिए रॉयल एन्फील्ड ने सिर्फ एक । इजाइन कंसेप्ट शो किया है इटली में हो रहा है ईएईसी में जिसका नाम है koncept के एक्स ये सिर्फ एक डिजाइन स्टडी कंसेप्ट है जिससे पिछले छे महीनों में तयार किया गया है अभी तक कोई भी ऑफिशल स्टेट्मेंट निकलकर भार नहीं आया है जिसमें कहीं पर भी कोई भी डिटेल्स लॉंचिंग के बारे में बताई गई हो और यही कारण ह कि इस गाड़ी के बारे में ऑफिशल जानकारी बहुत कम दी गई है इस गाड़ी का जब प्रोडक्शन स्टार्ट होगा तब इससे दुबारा से डेब्यू किया जाएगा और उसी समय पर इसके एक्जक्ट इंजन स्पेसिफिकेशन्स और फीचर्स और वगरा वगरा जैस चीजें रिवील की जाएंगी फिर भी हाल फलाल जितना भी कुछ इस गाड़ी के बारे में अभी तक पता चल पाया है वो समय आपको पता देता हूं ये गाड़ी कम्प्रीटली बेस्ट होने वाली है 1938 में लॉंच हुई रोयल एनफील्ड के एक्स पर इस गाड़ी में 1140 सीसी का एर कूल्ड ट्विन सिलेंडर फॉर स्ट्रॉक इंजन मिला करता था हालंकि इतना बड़ा इंजन आपको इस रोयल एनफील्ड बॉबर में नहीं मिला करेगा इस गाड़ी में 838 सीसी ट्विन सिलेंडर विट फ्यूल इंजेक्शन इंजन मिल सकता है इस इंजन डिटिल्स के आगे भी टी बी सी लिखा हुआ है मतलब टू बी कन्फरम्ड इस में 6-speed transmission मिला करेगा अभी तक कोई भी figures officially reveal नहीं किये गए हैं कि ये कितनी power generate किया करेगा और कितना torque generate करेगा लेकिन पूरी पूरी उमीद है कि ये इंजन करीब 90 PS की power generate किया करेगा और 100 या फिर 120 NM का torque generate किया करेगा खबरों की माने तो इस इंजन को Polaris Industries के साथ मिलकर बनाय गया है इसके लावा इस गारी के dimensions को officially reveal किया गया है जिसमें length 2160 mm, width 778 mm, height 998 mm, wheelbase 1530 mm, ground clearance 128 mm और seat height 760 mm बताई गई है इसके लावा इस गारी के front में double disc brakes और rear में single disc brake मिला करेगा और दोना ही जगे आपको anti-lock braking system भी मिला करेगा suspension की बात करते हैं तो front में आपको graded type front fork suspension मिला करेगा जबकि rear में monoshock इसके लावा इस गारी को देखकर जो पता चलता है जैसे कि इसमें LED headlamps मिलने वाले हैं with daytime running lights, alloy wheels, twin exhaust system, fully digital instrument cluster और single seat मिलने वाली है overall इस गारी के looks काफी जबरदस्त है शायद ही कोई ऐसा हो जो इसे देखकर excite ना हो रहा हो Royal Enfield की गाड़ियां कौन नहीं खरीदना चाता कई लोगों के सपने होते हैं एक bullet खरीदने के और ऐसे मैं आने वाले सालों में इस गाड़ी Bobber को launch करना Royal Enfield के लिए एक फाइदमन सौधा साबित हो सकता है तो चलिए हाल फलाल तो इस गाड़ी के बारे में बस इतना ही कुछ पता पड़ पाया है अगर और भी कुछ पता चलता है तो मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको जल्दी से जल्दी बताने की अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें इस चैनल को लें आपका दिन शोब रहे धन्यवाद जल्स कर दोदी। झाल झाल